शरारत में सबके दिल में बसने वाली श्रुति इस वेब सीरीज में बन गई हैं राधिका। तो आइए उन्हीं से ही जानते हैं इस वेब सीरीज और उनके किरदार के बारे में कुछ खास।
श्रुति हमारे साथ है और जो बन गई है राधिका, और राधिका की जो एंट्री है 36 डेज में, वो कुछ इसी तरह से ओपनिंग होती है, वो इंटरव्यू ही दे रही है हमने सुना है उसमें, तो द-, कितना एक बार फिर से वो रिलेट हो गया वो सीन।
Uh, मैं एक्चुअली भूल गई थी, अभी अभी आपने याद दिलाया कि मेरा ओपनिंग सीन शो में इंटरव्यू देते वक्त है एंड ये मेरा शो के लिए पहला इंटरव्यू है, तो thank you for that Aaj Tak. Uh, उसके अलावा I think as an actor being in front of a camera and having a mic is like oxygen for all of us.
और ये जो रिश्ता है वो काफ़ी पुराना है, मतलब का-, काफ़ी टाइम से हम आपको कवर करते आ रहे हैं और सारे इतने कैरेक्टर्स किए, इतने रोल्स किए आपने, तो राधिका की क्या ऐसी बात थी जो श्रुति को क्लिक कर गई और श्रुति ने ऑप्ट किया?
बिल्कुल। देखिए, बात है कि uh, सबसे पहली बात, I had already done a show with Applause and BBC, तो उनके साथ ये एक दूसरा शो करने का मौका मिला। जॉनर अलग था, it's a thriller, whodunit, तो थोड़ा इंटरेस्टिंग मिस्टीरियस टाइप है। uh, फिर एक और बात कि काफ़ी सारे एक्टर्स के साथ मैंने इंडिविजुअली काम किया है, इस शो में थैंकफुली उन सब के साथ एक साथ काम करने का मौका मिला। सबसे इम्पॉर्टेंट पूरब कोहली, जो मेरे बहुत uh, पुराने साथीदार रह चुके हैं during Channel V. We used to be Channel V VJs together, तो uh, उन्होंने मेरे साथ इनफैक्ट <laughs> एक गेस्ट अपीयरेंस भी किया था शरारत में बहुत सालों पहले। Uh, उसके अलावा he is actually worked with my husband in a show which my husband directed, and ऐसा था कि इतनी लंबी दोस्ती, इतना लंबा you know एक करियर एसोसिएशन रहा है, and it was really nice कि हम दोनों को दोबारा से एक साथ स्क्रीन पे आने का मौका मिला।
तो कितनी कितनी यादें ताज़ा हुई और क्या-क्या बातें हुई? पहले फर्स्ट जैसे ही पूरब को देखा या पता लगा कि पूरब भी है इसमें,
तो हमारे हमारे जो डायरेक्टर हैं विशाल जी, उनको बड़ी इरिटेशन होती थी क्योंकि जब भी वो कट बोलते थे पूरा बार मैं अपनी सारी बातें शुरू कर, अच्छा तब याद है, ये याद है, अभी बच्चे हैं, ये है। अब ऐसा है कि हमने चैनल we की वीजेज रह चुके हैं, you know back then being a VJ used to be a very big thing. अब तो बच्चों को पता ही नहीं है कि म्यूज़िक टेलीविज़न क्या चीज़ है। लेकिन अच्छी बात ये थी कि उस वक्त हम जवानी की बातें किया करते थे, <laughs> अब मिलकर अपने बच्चों की बातें कर रहे थे, तो he was telling me about his kids, I was telling you about my daughter, and it's just I think बहुत uh, खुश खुशकिस्मती की बात है कि uh, पहली बात कि आपके इस लाइन में अच्छे दोस्त बन जाते हैं, दूसरी बात कि इतने सालों तक आपको और आपके दोस्तों को uh, काम मिलता रहता है, और तीसरी बात ये कि आपको दोबारा उन्हीं दोस्तों के साथ काम करने का मौका मिलता रहे, तो I think there is nothing more than an actor can want. And इंस्टेंटली आई थिंक क्योंकि हम एक दूसरे को इतने सालों से जानते हैं, हमारे लिए you know to get the chemistry going was so easy. And मुझे लगता है कि uh, uh, हमारे डायरेक्टर को, हालांकि वो बहुत इरिटेट हुआ <laughs> करते थे क्योंकि हम नॉन स्टॉप बात करते थे, एंड से कितना बात करते हो तुम दोनों, कितना बात करते हो, और हम उनको मजाक करके ये बोलते रहते थे कि भाई बात करने के पैसे मिले हमें। <laughs> As a VJ that's all you do, you just keep talking. ऐसे तो वो एक आदत है कि छूटी नहीं है इतने सालों बाद। पर I think the good thing was क्योंकि हम हमारी खुद की रिलेशनशिप uh, इतने सालों से है, to play husband and wife on screen came very naturally. Also हम दोनों की शादियाँ अब हुई हुई हैं, तो हमको पता है कि मैरिज की जो निटी ग्रिटीज़ हैं <laughs> वो वो कैसी होती हैं। सो शो में uh, हमारी रिलेशनशिप थोड़ी सी टेंस है as a couple, and I think the reason we were able to, I hope, translate that well on screen was क्योंकि uh, एक पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंस है ऑफ बीइंग मैरिड, एंड दूसरी बात the comfort of being friends. So एक आई आई I think हमें लिटरली पहले सीन से ही ऐसा लगा नहीं था कि हम पहली बार कैमरा के सामने बैठे हुए हैं।
मतलब इतना ईज में हो गई वो चीज़, स्मूथ।
बिल्कुल। एंड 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 अच्छी बात यह है कि you know आप अगर एक एक्टर को या एक इंसान को इतने सालों से जानते हैं, there is no ego, and that was so nice, क्योंकि बिल्कुल भी ये नहीं था कि भाई you know let me try and upstage her और let me try and upstage. We are just happy that we get to work with each other. And हम दोनों का बस यही था कि इस सीन को हम कितना बेहतर बना सकते हैं, you know again and again, अच्छा एक और टेक कर लें, shall we, can I do it again. That that comfort and that encouragement that you get from a, a friend who's been an associate for so long, uh, that is that is really precious and it's gold on a on a set for an actor.
मतलब राधिका जो है वो, राधिका ने तो एक मिनट नहीं सोचा होगा <laughs> ये ऑप्ट करने के लिए।
बिल्कुल भी बिल्कुल भी नहीं। <laughs> So for me, I think the moment I was told कि Purab Kohli is going to be playing your husband, I said I cannot say no. मतलब you know he used to be, I remember मैं उसका इतना मजाक उड़ा रही थी because I was telling him he was such a heartthrob when we were in Channel V, and मतलब लड़कियां इधर उधर गिरी पड़ी रहती थी, पूरब कोहली आ रहा है, पूरब कोहली आ रहा है। सो I said भाई मतलब मुझे मौका मिल रहा है तुम्हारे साथ स्क्रीन शेयर कर, <laughs> स्क्रीन स्पेस शेयर करने का, मैं ना कैसे बोल सकती हूँ। So it was it was just I think
ऐसा कुछ गोवा में भी कुछ देखने मिला ऐसा कुछ?
तो एक्चुअली पूरब uh, कुछ सालों तक गोवा में रह रहा था, तो he knows Goa really well and it was really nice क्योंकि he is very comfortable in the in the space. And I remember हम जहाँ शूट कर रहे थे वो रोज़ uh, बहुत स्वीटली मेरे लिए अपनी माँ के घर से खाना पैक करके लेकर आते थे, and both of us would sit and you know order lunch कि अच्छा तुम्हें क्या खाना है, ये खाना, अच्छा ठीक है, should we order.
तो मतलब Goa, Goan का जो है लुत्फ़ उठाएगा या ऑल?
नहीं, सिर्फ गोवन फूड नहीं, मतलब सारा खाना। पर every day very sweetly he was living with his mum. He would pack lunch from his mom's house or his mom would send pack lunch and he would always make sure कि there should be enough for me also. So it was, it was genuinely such a lovely experience. And ये तो ही पूरब की बातें, even the rest of the cast, मतलब if you see the lineup, to be in a photograph with such fantastic actors is, you know, a matter of pride for, for me. I'm just really happy that I get to be counted amongst such a stellar star cast. And, uh, I think हम सब एक साथ दस दिन तक, because हमारे जो भी combination scenes थे, बम्बई में हमारा अलग-अलग काम हुआ, फिर all of us went to Goa together and we would just spend the whole day in on location, क्योंकि हम सबके घर उसी, uh, uh, gated community में हमने चूज़ करके रखे हुए थे। And, uh, बस to learn, to hear stories, to you know watch other actors perform, and it's, it's really, it's not a job, it's a master class. तो आपको लिटरली एक्टिंग सीखने के कोई पैसे दे रहा था। एंड, uh, आवर डायरेक्टर विशाल, मतलब for him to manage you know so many actors and such a complicated screenplay, क्योंकि इतना सब कुछ हो रहा है कहानी में, जब आप देखेंगे आपको समझ में आएगा। To be able to think ahead, because you have to literally know your edit really well while you're shooting. And, uh, I think he and his team were fantastic when it came to getting work out of us. They were long hours क्योंकि we had limited time and, uh, हमको पता नहीं था कब कौन सा एक्टर, uh, की कब ज़रूरत पड़ेगी। Plus I think if I remember October में थोड़ी बारिश की भी प्रॉब्लम हो रही थी, तो a lot of times we needed to shoot outdoors but we couldn't क्योंकि बारिश हो रही है। So we would just sit in our rooms the whole day and wait. And, uh, I think despite the fact that actors tend to get very agitated when they're made to wait, but that is their job. That is what they get paid to do, is to wait. And, uh, it didn't feel like that क्योंकि we had such wonderful company of each other. And, uh, I hope कि हमें 36 days, uh, shoot करने में जितना मज़ा आया उतना ही ऑडियंस को आए देखने में. And I hope it all translates.
Why, why 36 days?
Why 36 days? Because the story is set in 36 days. कि वो एक लड़की आती है and what happens in the course of 36 days and फिर उसका मर्डर हो जाता है. So उन 36 days में क्या-क्या हो रहा है उसकी कहानी है 36 days.
अच्छा Shruti, the, from Shararat to now, तो ब-, सबसे फेवरेट या पसंदीदा खुद का फेवरेट कैरेक्टर अब तक का कौन सा रहा है?
वाह, ये ना मुझे कितने लोग ये सवाल पूछते हैं और मैं, अ, मेरे लिए it's such a cliched answer क्योंकि for an actor playing every part is special पर अगर आप
पर एक होता है ना कि खुद को प्ले करने में मज़ा आया हो, मज़ा आता है।
पर I think तो मैं अगर आपको एक बात सच सच बताऊं, अ, मैं चाहे कुछ भी कर लूं, कितना भी अच्छा काम, कितना भी बुरा काम ना करूं, मुझे लोग सिर्फ जिया के नाम से ही जानते हैं। एंड कभी-कभी मैं परेशान हूँ, मैंने कहा और भी काम किया है मैंने यार, देख लिया करो, पर वो बस एक मजाक करने की बात है। मुझे लगता है कि बहुत कम लोगों को ये मौका मिलता है कि एक शो जो आपने अब इस 2004 शरारत 2003 में रिलीज़ हुआ था, 20 साल हो गए हैं, एंड आज तक लोग उस शो को उतना ही प्यार देते हैं एंड अभी भी उसके एपिसोड्स देखकर मुझे मैसेजेस भेजते रहते हैं।
आज ये
और मुझे सच में ऐसा लगता है कि अगर उस वक्त सोशल मीडिया होता, जो कि नहीं था, अ, पता नहीं हम, हम तो we would have broken the internet. And आज, आज भी मतलब देयर इज़ अ
आज भी जब रीयूनियन जब आप करते हैं, सब लोग मिलते हैं,
हमेशा हमेशा एंड मतलब you know बहुत बहुत अच्छी किस्मत से लोगों को इस तरह का काम करने का मौका मिलता है अपने करियर में, जो आपकी, आपके करियर, आपकी ज़िंदगी, आपकी हर अचीवमेंट को सरपास कर देता है। मैं कुछ भी कर लूँ, I don't think I can ever ever wipe off Shararat from my forehead, वो कभी नहीं जाएगा। तो मैं बस ये बोलूँगी कि श्रिंग भ्रिंग सर्वलिंग भूत भविष्य वर्तमान बदलिंग, all of you must 36 days be watching.
ये वही ना बात है, एकदम अब लोग और ज़्यादा कनेक्ट करेंगे क्योंकि वो जिया से इतने कनेक्टेड है कि राधिका से उन्हें कनेक्ट होना ही पड़ेगा।
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, thank you and all the best.
हम तो लेकर ही आते हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें, नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan. और अब तो हम आ गए हैं आपके व्हाट्सएप पर भी, सो गेट सेट गो।